दोस्तों, अगर आपको भी पर्सनल लोन की ज़रूरत है, आप सभी जगह पे ट्राई कर चुके हैं, रिश्तेदारों से भी मांग चुके हैं, लेकिन आपको कहीं से भी लोन नहीं मिला, तो आज मैं आपके लिए एक बहुत ही बड़ी एप्लीकेशन लेकर आया हूँ जो कि आरबीआई रजिस्टर्ड एनबीएफसी कंपनी है, जो कि आपको पचास हज़ार रुपये तक का लोन बहुत ईजीली आपके सिर्फ मोबाइल फ़ोन से ही दे सकती है बिना किसी Income Proof के। तो 120 दिन के लिए भी ये लोन मिल सकता है, इससे ज़्यादा भी आपको मिल सकता है। तो कौन सी ये एप्लीकेशन है, क्या-क्या यहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट देने होंगे और इसके अलावा आपको किस तरह से अप्लाई करना होगा, लाइव प्रूफ के साथ आपको दिखाने वाला हूँ। वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक पूरा देखिएगा। एप्लीकेशन का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दिया है, तो वहाँ से आपको मिल जाएगा। एप्लीकेशन लिंक पे क्लिक करके एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है, लोन के लिए अप्लाई करना है। लेकिन अप्लाई करने से पहले आप वीडियो को पूरा वॉच कर लीजिए ताकि कोई गलती ना हो और आपका जो लोन है वो रिजेक्ट ना हो। सबसे पहले तो यहाँ पे आपको अपना जो अकाउंट है वो रजिस्टर कर लेना है और यहाँ पे कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाता है। और यहाँ पे इन्होंने बता रखा है कि हमारा जो एप्लीकेशन है वो आरबीआई से रजिस्टर्ड है। तो यहाँ पे सबसे पहले तो आपने फर्स्ट नेम डालना है, last name, date of birth, यहाँ पे आपका मोबाइल नंबर आ जाएगा। इसके बाद आपने रजिस्ट्रेशन कंप्लीट कर देना है। तो यहाँ पे कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाता है जैसे ही आप एप्लीकेशन ओपन करते हैं। तो टोटल पचास हज़ार का लोन मिल सकता है और इसके अलावा और भी ऑप्शंस होती हैं जैसे पाँच हज़ार, दस हज़ार, जो कि लॉक्ड या अनलॉक्ड हो सकते हैं, वो आपके एलिजिबिलिटी पे डिपेंड करता है, लेकिन मैक्सिमम पचास हज़ार यहाँ पे ले सकते हैं। तो इसके बाद आपको यहाँ पे दस हज़ार लॉक्ड या अनलॉक्ड मिल सकता है, पच्चीस हज़ार भी अनलॉक्ड मिल सकता है या पचास हज़ार भी अनलॉक्ड मिल सकता है। ये आपको एप्लीकेशन ओपन करने के बाद ही पता चलेगा। इसके बाद आपको अपनी जो KYC है वो कंप्लीट करनी होती है, जिसमें KYC वेरिफिकेशन होगी, पर्सनल डिटेल डालनी है, उसके बाद व्हाट्सअप वेरिफिकेशन होगी, व्हाट्सअप पे मैसेज आएगा, ओटीपी आएगा। इसके बाद रेफरेंस कॉन्टैक्ट यहाँ पे आपने देने होते हैं और इसके बाद गेट स्टार्टेड पे क्लिक कर देना है। तो सिंपली यहाँ पे सबसे पहले आपको अपना पैन कार्ड का नंबर डालना है, आई कन्फर्म पे क्लिक करना है। इसके बाद आपका आधार ओटीपी यहाँ पे डाल देना है, ड्राइविंग लाइसेंस यहाँ पे आपका आ जाएगा, यानी कि आधार या ड्राइविंग लाइसेंस इनमें से कोई भी एक दे सकते हैं। इसके बाद आपको अपनी जो सेल्फी है वो क्लिक करनी है। इसके बाद यहाँ पे आपने अपना फर्स्ट नेम, मिडल नेम अगर है तो डाल सकते हैं, लास्ट नेम, एजुकेशन क्वालिफिकेशन बता देनी है कितनी है, जेंडर बता देना आप मेल हैं या फीमेल। और इसके बाद यहाँ पे आपने मैरिटल स्टेटस बताना है, परमानेंट एड्रेस, पिन कोड यहाँ पे डाल देना है, स्टेट, करंट एड्रेस यहाँ पे बता देना है। और इसी के साथ आपकी वर्क इन्फॉर्मेशन आ जाएगी, एम्प्लॉयमेंट स्टेटस बता देना है, इंडस्ट्री आपकी कौन सी है, मंथली इनकम कितनी है आपकी, कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। और रेफरेंस कॉन्टैक्ट नंबर यहाँ पे आपने देना होता है, जिसमें कि जिसको भी यानी कि जिसका भी नंबर दे रहे हैं उसका नेम, रिलेशनशिप आपके साथ क्या है, कॉन्टैक्ट नंबर, सेकंड रेफरेंस यहाँ पे आप दे सकते हैं। इसके बाद हमें जो लोन अमाउंट यहाँ पे दिया गया है फर्स्ट टाइम पाँच हज़ार का लोन अमाउंट हमें मिला, जिसमें से चार हज़ार दो सौ बासठ रुपये हमारे अकाउंट में आएंगे। ई एम आई यहाँ पे बनी है तेरह सौ तीस रुपये, जो कि चार ई एम आई में कन्वर्ट होगी।
चौंसठ दिन के लिए ये लोन मिला है हमें। टोटल जो इंटरेस्ट लगेगा तीन सौ बीस रुपये, इंटरेस्ट रेट छत्तीस परसेंट का लगा, एनुअल परसेंटेज रेट एक सौ उन्नीस रुपये, एक सौ उन्नीस percent processing fees, document signing fees, इसके बाद क्रेडिट असेसमेंट सौ रुपये, जी एस टी एक सौ तेरह रुपये। तो इस तरह से यहाँ पे काफ़ी सारे जो खर्चे हैं हमें यहाँ पे लगेंगे। रिव्यूज़ आप देख सकते हैं यहाँ पे कंपनी के 2.1 स्टार हैं, एक लाख से ज़्यादा डाउनलोड्स हो चुके हैं, यानी कि ज़्यादा पुरानी कंपनी नहीं है, रिव्यूज़ भी अभी कम आए हैं। तो इंटरफेस भी बहुत ही ईजी यहाँ पे आपको मिल जाता है और चुटकियों में लोन यहाँ पे आपको मिल जाता है, कोई भी Income Proof देने की ज़रूरत नहीं है। एप्लीकेशन जो आपने इंस्टॉल करना है इसका नाम है टैपलैंड Instant Loan App. इस एप्लीकेशन का अपडेटेड लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दिया है, तो वहाँ से आपको मिल जाएगा। लिंक पे आपने क्लिक करना है, लोन के लिए अप्लाई कर देना है। बाय the way अगर आपका यहाँ पे लोन सैंक्शन नहीं होता है, आपको नहीं मिलता है, तो इसके अलावा मैंने और भी आरबीआई रजिस्टर्ड कंपनीज़ के लिंक दे रखे हैं, तो वन बाय वन उन पे भी आप अप्लाई कर सकते हैं। किसी ना किसी एप्लीकेशन से आपको लोन ज़रूर मिल जाएगा अगर आपको अर्जेंट नीड है। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर करें। चैनल पे अगर पहली बार आएँ तो सब्सक्राइब कर लें, साथ में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर दबा दें।